उनहत्तरवीं BPSC का क्वेश्चन अभी हम लोग करने जा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर एक है, निम्नलिखित में से कौन सी तकनीकें 5G mobile संचार नेटवर्क द्वारा सक्षम की जाएगी? तो इसका ऑप्शन हो जाएगा option number D, internet of things, edge computing, network slicing. Next question पे हम लोग चलते हैं। सूची एक को सूची दो से मिलान कीजिए। तो इसका राइट answer आप लोग देख लीजिएगा, ऑप्शन नंबर ए सही है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन पे हम लोग चल रहे हैं। क्वेश्चन नंबर दो है, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए। <clears throat> तो इसका भी राइट answer हो जाएगा option number C. Next question पे हम लोग चलते हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चार का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी कंप्यूटर भाषाएँ हैं? तो इसका राइट answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इसका राइट answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। और नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हाल ही में समाचारों में देखी गई चैट जीपीटी में जीपीटी का पूर्ण रूप क्या है? काफ़ी बेहतरीन क्वेश्चन है, इसका राइट answer हो जाएगा generative pre trade transfer. Next question पे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन से जीभ के स्वाद नहीं है? तो जीभ के स्वाद सिर्फ मसालेदार और तीखा नहीं होता है, जीभ का स्वाद मसालेदार और तीखा नहीं होता है, बाकी सभी हैं। तो इसका राइट answer हो जाएगा option number C. Next question पे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन से जोड़े सही सुमेलित हैं? तो इसका राइट answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, तीन और चार, तीन और चार राइट answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ब्रह्मांड में पल्सर क्या है? तो ब्रह्मांड में पल्सर घूमते न्यूट्रॉन तारे हैं, इसका राइट answer बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर दस पे, प्रयोगशाला में विकसित हीरे एलजीडी के संदर्भ में हीरे के बीज के रूप में किसका उपयोग किया जाता है? तो इसका राइट answer हो जाएगा ग्रेफाइट, ग्रेफाइट होता है।
बहुत सारे इंस्टीट्यूशन वाले क्यूबिक जिरकोनियम का, का भी answer के रूप में बताए, लेकिन क्यूबिक जिरकोनियम नहीं होगा, राइट answer ग्रेफाइट होगा। बुलेट प्रूफ जैकेट बनाने के लिए उपयोग किया जाने वाला फाइबर क्या है? तो इसका राइट answer हो जाएगा केवलर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं हम लोग, क्वेश्चन नंबर बारह। एच एम एक्स का पूर्ण रूप क्या है? तो इसका राइट answer केवल ऑप्शन नंबर ए होगा, high melting explos explosive. Next question पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टीन पे। अक्टूबर 2022 में लॉन्च किए गए टेस्ला के ह्यूमनॉइड रोबोट का नाम क्या है? तो इसका राइट answer हो जाएगा ऑप्टिमस। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चौदह, मैनहट्टन परियोजना, ये एक परमाणु परियोजना था, अमेरिका द्वारा किया गया था। तो इसका राइट answer ए हो जाएगा, एक अनुसंधान और विकास उपक्रम जिसने पहले परमाणु हथियार का उपयोग किया। अगला है, अवतल दर्पण द्वारा बनाया गया प्रतिबिंब वास्तविक उल्टा और वस्तु के आकार के बराबर होता है, वस्तु की स्थिति कैसी होनी चाहिए? तो इसका राइट answer हो जाएगा वक्रता केंद्र पर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, फोटो इलेक्ट्रिक सेल एक ऐसा उपकरण है, इसका राइट answer हो जाएगा प्रकाश ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन है, विलयन या विलायक के प्रति इकाई आयतन या प्रति इकाई द्रव्यमान में उपस्थित विलेय की मात्रा को रसायन में किस रूप में जाना जाता है? तो इसका राइट answer हो जाएगा विलयन की सांद्रता। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं हम लोग। कोविड टीकाएं प्रतिरक्षी प्रक्रिया को कैसे उत्तेजित करती है? तो इसका राइट answer हो जाएगा जीवित क्षीण सार्स कोव टू वायरस प्रवेश कराकर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं हम लोग। निम्नलिखित में से कौन सा तरल बिजली का कुचालक है? तो इसका राइट answer हो जाएगा उपयुक्त में से कोई नहीं, कोई भी तरल बिजली का कुचालक नहीं है। नमकीन पानी, संतरे का रस, नींबू का रस। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं हम लोग। डीएनए डबल हेलिक्स संरचना की खोज किसके द्वारा की गई थी? तो इसका राइट answer हो जाएगा जेम्स वाटसन और फ्रांसिस क्रिक के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अलग अलग द्रव्यमान की दो वस्तुएं चंद्रमा की सतह के पास स्वतंत्र रूप से गिरने से क्या होगा? तो इसका राइट answer हो जाएगा किसी भी क्षण एक ही वेग, एक ही वेग का होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, वेक्टर टीके प्रतिरोधक शक्ति प्रदान करने के लिए कैसे काम करते हैं? तो इसका राइट answer हो जाएगा सीधे कोशिका में प्रवेश कराकर और उन्हें स्पाइक प्रोटीन बनाने में सक्षम बनाकर। नेक्स्ट क्वेश्चन, लगातार नई परत जोड़ने वाली प्रक्रिया निम्नलिखित में से कौन सी है? तो इसका राइट answer हो जाएगा समुद्र तल का फैलाव। अगला क्वेश्चन पे चलते हैं। भूपटल के टुकड़े मेटल में गति द्वारा निरंतर धीमी गति से प्रवाहित होते हैं, इस सिद्धांत को क्या कहते हैं या क्या कहा जाता है? तो इसका राइट answer हो जाएगा प्लेट टेक्टोनिक्स सिद्धांत। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं हम लोग। एम आर एन ए पद का विस्तारित रूप क्या है जो महामारी की शुरुआत से ही व्यापक रूप से चर्चा में रहा? तो मैसेंजर राइबोन्यूक्लिक एसिड होता है। अगला क्वेश्चन, एसी करंट को कैसे उत्पन्न करते हैं? तो एसी करंट को डायनेमो द्वारा उत्पन्न कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, धारा घनत्व होता है, धारा घनत्व एक सदिश राशि होता है। अगला क्वेश्चन पे चलते हैं हम लोग। मेडिकल केमिस्ट्री में दवाओं का वर्गीकरण किस आधार पर सबसे अधिक उपयोगी होगी? तो हम लोग जानते हैं आणविक लक्षण पे होता है या आणविक लक्ष्य पे हो सकता है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा प्रतिक्रिया की दर को धीमा करता है? तो इसका राइट answer हो जाएगा उपयुक्त में से कोई नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे, आगत तथा निर्गत तंत्रिकाएं मिलती है केंद्रीय तंत्रिका तंत्र में। <clears throat> अगला क्वेश्चन है, शिपरेक टूरिज्म के संदर्भ में सूची रीफ एम ई एमी सॉल तथा ग्रांडे द्वीप पर भारतीय जल में जहाज़ों के मलबे का पता लगाया गया है। ये स्थान कहाँ है? तो ये स्थान गोवा के तट के बाहर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग चलते हैं। जी ट्वेंटी सदस्य प्रतिनिधित्व करते हैं, तो जी सदस्य जी ट्वेंटी सदस्य प्रतिनिधित्व करते हैं वैश्विक जी वैश्विक वैश्विक जीडीपी का वैश्विक जीडीपी का लगभग पचासी परसेंट, वैश्विक जीडीपी का पचासी परसेंट राइट है। वैश्विक व्यापार का लगभग पचास परसेंट गलत हो गया। विश्व की लगभग दो तिहाई जनसंख्या, तो इसका राइट answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग चलते हैं। रूस के वैगनर भाड़े के सैनिक समूह का मुखिया कौन था? तो ये योगेनी प्रिगोजिन था, काफ़ी चर्चा में रहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं हम लोग। ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट किसके द्वारा जारी की जाती है? तो विश्व आर्थिक मंच के द्वारा जारी की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। यूनाइटेड किंगडम की महारानी एलिजाबेथ द्वितीय के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा सही है? तो इसका राइट answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, उन्होंने सत्तर वर्षों तक शासन किया और छियानवे वर्ष की आयु में उनकी मृत्यु हो गई। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। गुजरात में आयोजित डिफेंस एक्सपो 2022 का विषय था तो गौरव का मार्ग था। नेक्स्ट क्वेश्चन, थाइडियुंग महोत्सव का तीन दिवसीय उत्सव किस देश में मनाया जाता है या फिर मनाया गया? तो इसका राइट answer हो जाएगा म्यांमार। अगला क्वेश्चन पे चलते हैं। व्हाइट हाउस के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो व्हाइट हाउस के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, इसका राइट answer हो जाएगा, इसका राइट answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, तीन, चार। यह संयुक्त राज्य अमेरिका के राष्ट्रपति का आधिकारिक निवास और कार्यस्थल है। एक नवंबर 1800 को जॉन एडम्स इस इमारत में निवास करने वाले पहले राष्ट्रपति बने। यह अमेरिकी लोकतंत्र का प्रतीक है। इसका राइट answer यही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेट मीटरिंग को कभी-कभी समाचारों में किसके प्रचार के संदर्भ में देखा जाता है? तो इसका राइट answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, एक बिलिंग तंत्र जो सौर ऊर्जा प्रणाली मालिकों को ग्रिड में जोड़ी गई बिजली का श्रेय देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। सूची वन को सूची दो से मिलाना है, सूची वन का सूची दो से मिलाना है, तो इसका राइट answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि मैजेंटा, मैजेंटा लाल और नीला, और बी का हो जाएगा टील का थ्री नीला हरा और सफ़ेद, मऊ का हो जाएगा नीला लाल और सफ़ेद, सियान का हो जाएगा हरा और नीला। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। गहरे समुद्र में डूबने वाली उस पनडुब्बी का नाम क्या है जो टाइटेनिक जहाज के पोतावशेष की यात्रा के दौरान फट गई थी? तो इसका राइट answer हो जाएगा टाइटन। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ये भी सूची वन को सूची दो से मिलाना है, इसका राइट answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन। ए का हो जाएगा तीन, दो का हो जाएगा चार, सी का हो जाएगा दो, डी का हो जाएगा पाँच और ए का हो जाएगा ई।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं हम लोग। संयुक्त राज्य अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति ने हाल ही में अपना साक्षात्कार कहाँ दिया था? तो इसका राइट answer हो जाएगा एथेंस। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। खेल के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन से जोड़े सही सुमेलित हैं? तो कौन से जोड़े सही सुमेलित हैं इसके बारे में अगला क्वेश्चन है। तो इसका राइट answer हो जाएगा दो और चार, Venus Roger water dish, Venus Roger water dish, Venus Roger Venus Roger water dish Wimbledon trophy महिला के लिए है। और अगला है इसका राइट answer ऑस्ट्रेलियन ओपन महिला डॉपेन। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं हम लोग। गृह मंत्रालय ने नवंबर 2022 को देश की कितनी भाषाओं की फील्ड वीडियोग्राफी के साथ भारतीय मातृभाषा सर्वेक्षण एम टी एस आई कार्य पूरा किया? तो इसका राइट answer हो जाएगा पाँच सौ छिहत्तर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे है, किस राज्य सरकार ने भारत में गिद्धों के संरक्षण के लिए राष्ट्रीय कार्रवाई द्वारा प्रस्तावित गिद्ध संरक्षण के लिए राज्य स्तरीय समिति S L C V C का शुभारंभ किया था? तो इसका राइट answer हो जाएगा तमिलनाडु। अगला क्वेश्चन है, दस कैपिटल नस एशियाई विशालकाय कछुए मुख्य भूमि एशिया में सबसे बड़ी कछुआ प्रजातियों में से एक हाल ही में भारत के किस राष्ट्रीय उद्यान में छोड़े गए थे? तो इसका राइट answer हो जाएगा नतांगी राष्ट्रीय उद्यान। अगला क्वेश्चन हम लोग <clears throat> हाल ही में किस देश ने फिर से अरुणाचल प्रदेश को भारत का एक अभिन्न अंग घोषित किया है? तो ये यूएसए ने घोषित किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के रुद्राक्ष महाबाला बाला साहेब पाटिल ने काहिरा में I S S F world championship में पुरुषों की 10 मीटर एयर राइफल्स में कौन सा पदक जीता है? तो इसका राइट answer हो जाएगा स्वर्ण पदक। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 किस ग्रेड से व्यावसायिक शिक्षा को मुख्य धारा की शिक्षा में एकीकृत करने पर जोर देती है? तो इसका राइट answer हो जाएगा ग्रेड सिक्स यानी कि वर्ग छः से। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत ने किस देश के साथ आर्थिक सहयोग और व्यापार पर समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? ऑस्ट्रेलिया। नेक्स्ट क्वेश्चन, सहज भाषा अधिनियम निम्नलिखित में से किस देश द्वारा हाल ही में पारित किया गया था, जिसमें सरकारी अधिकारियों को आधिकारिक दस्तावेज और वेबसाइटों में सरल और आसानी से समझ में आने वाली अंग्रेजी भाषा का उपयोग करने की आवश्यकता है? न्यूजीलैंड। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। दुनिया के सबसे, दुनिया के पहले पादप पराग कणों जिन्हें टिलयार्ड्यूब्स कहा जाता है, टिल या टिलिया डेर्बी, टिलिया ड्रेम्बी जीवाश्म हाल ही में किस देश में पाए गए थे? तो इसका राइट answer हो जाएगा रूस। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। सहज भाषा अधिनियम निम्नलिखित में से ये हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। सुर्खियां बटोरने वाली लिस्बन घोषणा किस इकाई, किस इकाई के संरक्षण से संबंधित हैं? तो महासागर से संबंधित, संबंधित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा जानवर सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों को नहीं पता था? तो घोड़ा इसका राइट answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल नहीं है? तो इसका राइट answer हो जाएगा इंडिया गेट। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। भारतीय संविधान में राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत की अवधारणा किस देश के संविधान से ली गई थी? तो इसका राइट answer हो जाएगा आयरलैंड। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। सिक्किम भारतीय संघ का पूर्ण राज्य बन गया, कब बना था? तो 1975 इसका राइट answer हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सी मुद्रा सबसे महंगी है? तो पाउंड सबसे महंगी मुद्रा है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। बिहार सरकार ने किस वर्ष तक कार्बन उत्सर्जन कम कर बिहार राज्य को प्रदूषण मुक्त बनाने की योजना बनाई है? तो इसका राइट answer हो जाएगा 2024। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय कला में स्तूप, चैत्य और विहार का निर्माण निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो ये बौद्ध धर्म से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय हस्तशिल्प के संदर्भ में भारत में सुजनी क्या है? तो एक प्रकार की कढ़ाई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार में विक्रमशिला विश्वविद्यालय के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो इसका राइट answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए और दो। यह बिहार, यह बिहार के वर्तमान बांका जिले में स्थित था। इसकी स्थापना पाल वंश के राजा गोपाल ने की थी। ये दोनों कथन क्या है? तो गलत है, क्योंकि क्वेश्चन में पूछ रहा है कि उपयुक्त में से कौन से कथन गलत हैं, और इसका सही answer क्या हो जाएगा? तो बौद्ध धर्म का वज्रयान संप्रदाय यहाँ फला फूला। यहाँ खगोल विज्ञान, तर्कशास्त्र, कानून, व्याकरण और दर्शन जैसे अन्य विषय भी पढ़ाए जाते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं हम लोग।
निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। भारत में बाबर के आगमन का कारण क्या क्या है? तो भारत में बाबर का आगमन का क्या क्या कारण है? उपयुक्त कथनों में से सही कौन कौन सा है? तो ऑप्शन नंबर तीन और चार है। प्रदेश में तैमूरिड राजवंश की स्थापना हुई और युद्ध में तोपों की शुरुआत हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस बंदरगाह को मुगल काल के दौरान बाबुल मक्का मक्का का द्वार कहा जाता है? तो इसका राइट answer हो जाएगा मक्का का द्वार सूरत को कहा जाता है। अष्ट प्रधान मंत्री परिषद थी, मराठा प्रशासन में थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, बोधिसत्व पद्मापाणि की पेंटिंग स्थित है अजंता में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित पर विचार कीजिए। फहियान एक चीनी तीर्थयात्री था जो हर्ष के शासनकाल के दौरान भारत आया था। तो इसका राइट answer ये गलत हो जाएगा। हेनसंग एक चीनी या चीनी बौद्ध भिक्षु थे जिन्होंने चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल के दौरान भारत का दौरा किया था। ये भी गलत हो जाएगा। तो इसका राइट answer हो जाएगा उपयुक्त में से कोई नहीं। अगला क्वेश्चन है, सूची एक को सूची दो से मिलाना है। तो इसका राइट answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि एक का चरक, चिकित्सा, ब्रह्मगुप्त, गणित, वराहमिहिर, ज्योतिष और विशाख दत्त नाटककार। अगला क्वेश्चन, इनमें से किसने भारत में फारसी त्यौहार नौरोज की शुरुआत की? तो बलबन ने किया था। नाथपंथियों, सिद्धों और योगियों ने भक्ति धर्म को किस क्षेत्र में लोकप्रिय बनाया? तो उत्तर भारत में। अगला क्वेश्चन है, वुड के अठारह सौ चौवन के प्रेषण के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो इसका राइट answer हो जाएगा कौन सा कथन सही है? तो क्वेश्चन एक और कथन दो दोनों सही है। उसने उच्च अध्ययन के लिए शिक्षा के माध्यम के रूप में अंग्रेजी की सिफारिश की और इसने महिला शिक्षा और व्यावसायिक प्रशिक्षण पर भी जोर दिया था। अगला क्वेश्चन है, मैथिली भाषा का विकास निम्नलिखित में से किसके शासनकाल के दौरान शुरू हुआ? तो इसका राइट answer हो जाएगा कर्नाट राजवंश के शासनकाल में। अगला क्वेश्चन है, प्रारंभिक वैदिक काल के दौरान कौन सा शहर प्राचीन मगध साम्राज्य की राजधानी के रूप में कार्य करता था? तो इसका राइट answer हो जाएगा राजगृह। अगला क्वेश्चन है, vernacular press act, vernacular press act के बारे में निम्नलिखित में से कौन सी कथन सही है? तो इसका राइट answer हो जाएगा एक, दो और तीन, तीनों सही है, एक, दो और तीन। इसे लॉर्ड लिटन द्वारा अधिनियमित किया गया था। इसे गैंगिन अधिनियम के रूप में जाना जाने लगा। इस अधिनियम को लॉर्ड रिपन ने निरस्त कर दिया था। तीनों ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। लॉर्ड मियो के 1870 के संकल्प के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो कौन सा कथन सही है इसके बारे में हम लोग जानेंगे। इसका राइट answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, दो, तीन, चार, यानी कि सारे कथन सही हैं। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। सही उत्तर चुनना है तो इसका राइट answer चारों हो जाएगा, यानी कि केंद्रीय और प्रांतीय वित्त को विभाजित करने वाला यह पहला कदम था। प्रांतीय सरकारों को कुछ सेवाएं प्रशासित करने का अधिकार दिया गया। इस, इसने मौजूदा असमानताओं को सुधारने का प्रयास किया। इसने प्रांतों की वास्तविक आवश्यकताओं पर ध्यान केंद्रित किया। इसका राइट answer सभी के सभी हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन है कि राजनीति की प्रारंभिक पुस्तक नीतिसार किसके द्वारा लिखी गई है? तो इसका राइट answer हो जाएगा कामंदक के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फतुहात ए आलमगीरी किसके द्वारा लिखी गई थी? तो इसका राइट answer हो जाएगा ईश्वर दास नागर के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, चीनी स्रोत के अनुसार श्रीलंका के शासक मेघवर्मन ने गया में बौद्ध मंदिर बनाने की अनुमति के लिए निम्नलिखित में से किस गुप्त राजा के पास एक मशीनरी भेजी थी यह भेजा था? तो इसका राइट answer हो जाएगा समुद्रगुप्त। नेक्स्ट क्वेश्चन, कब बिहार पहली बार ब्रिटिश शासित भारत के तहत बंगाल प्रेसिडेंसी से अलग हुआ था? इसका राइट answer हो जाएगा 1912। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और इसका उपयुक्त में से कौन सा कथन गलत है इसके बारे में बताना है। तो ऑप्शन नंबर ए और तीन गलत हैं। तो गलत क्या है देख लेंगे हम लोग। सतह क्षेत्रफल के हिसाब से विक्टोरिया झील दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है, गलत है। ऑप्शन नंबर तीन, इसकी सीमा चार देशों तंजानिया, युगांडा, रवांडा और केनिया से लगती है, ये गलत है। सही क्या है? यह अफ्रीका की महान झीलों में से एक है, सही है। विक्टोरिया झील से निकलने वाली एकमात्र धारा नील नदी है जो युगांडा के जीजा के पास झील से बाहर निकलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हीव, हीट वेव, हीट वेव के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए।
तो हीट वेव के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और कौन सा कथन सही है इसके बारे में जानना है। तो यदि किसी मैदानी इलाके का अधिकतम तापमान कम से कम 30 डिग्री सेल्सियस या इससे अधिक तक पहुँच जाता है तो उसे हीट वेव माना जाता है, गलत है। अगला है, यदि किसी पहाड़ी इलाके का अधिनियम तापमान कम से कम 40 डिग्री सेल्सियस या इससे अधिक तक पहुँच जाता है तो इसे हीट वेव माना जाता है, ये भी गलत है। तो इसका राइट answer हो जाएगा option number D. Next question पे चलते हैं। सूची वन को सूची टू से मिलाना है और इसका राइट answer हो जाएगा option number A, Christopher Columbus कहाँ का था? तो इटली का। जैक्स कार्टियर फ्रांस का। Sir Francis Drake United Kingdom का। और फ्रेंडनिट मैंगलन ये पुर्तगाल के। तो इसका राइट answer हो जाएगा option number A. Next question है, यूएई के सियासत, सियासती राज्य हैं। यूएई में सियासती राज्य कौन कौन से हैं इसके बारे में बताना है। तो ऑप्शन ए राइट answer हो जाएगा Abu Dhabi, Dubai, Sharjah, Ajman, Umm Al Quwain, Fujairah, Ras Al और खैमा। इसका राइट answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वर्ण रेखा नदी निम्नलिखित में से किस गांव के पास से निकलती है? नगरी से निकलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से राष्ट्रीय उद्यान वन्य जीव अभयारण्य बिहार में है? तो इसका राइट answer हो जाएगा वाल्मीकि राष्ट्रीय उद्यान सही है और भीम बांध वन्य जीव अभयारण्य सही है। बिहार में ये दो अभयारण्य हैं। दुधवा राष्ट्रीय उद्यान बिहार में नहीं है, गजनेर वन्य जीव अभयारण्य बिहार में नहीं है। तो इसका राइट answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, एक और चार। गैंगेटिक डॉल्फिन के संबंध में निम्नलिखित में से कौन कथनों पर विचार करना है, निम्नलिखित में से कौन सा सही है इसके बारे में बताना भी है। तो इसका राइट answer हो जाएगा दो, तीन और चार। गंगा नदी की डॉल्फिन को आई you C N की रेड लिस्ट के तहत लुप्तप्राय जीव के रूप में वर्गीकृत किया गया है। इसका ये ये भी सही है, ऑप्शन नंबर ए भी सही है। तो इसका राइट answer चारों सही है। इसमें कोई क्रिस्टलीय नेत्र लेंस नहीं है जो इसे प्रभावी रूप से अंधा बना देती है। यह इकोलोकेशन का उपयोग कर आगे बढ़ती है और शिकार करती है। इसे भारत के राष्ट्रीय जलीय जीव के रूप में मान्यता दी गई है। इसका राइट answer डी हो जाएगा, सभी के सभी सही हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गंडक नदी का दूसरा नाम क्या है? नारायणी है। बिहार के निम्नलिखित में से किस जिले में सोना पाया जाता है? तो जमुई में पाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, त्रिवेणी नहर का निर्माण निम्नलिखित में से किस नदी पर किया गया है? तो इसका राइट answer हो जाएगा गंडक। अगला क्वेश्चन है, अभिकथन है, अभिकथन को समझेंगे। अभिकथन है, अभिकथन है कि घाना तट पर सोने के समृद्ध प्लेसर जमाव पाए जाते हैं और ब्राजील में सोने की शिराएं पाई जाती है। और करण है किसी समय ये महाद्वीप अटलांटिक तट के एक साथ संयुक्त थे। तो इसका राइट answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ए और आर दोनों सही हैं और आर ए की व्याख्या कर रहा है। अगला क्वेश्चन है, बिहार की भौगोलिक संरचना चट्टानी प्रणालियों से बनी है। चट्टानी प्रणालियों का उनके विवरण से मिलान कीजिए। तो इसका राइट answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, एक का तीन हो जाएगा और बी का चार हो जाएगा, सी का एक हो जाएगा और डी का दो हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा समुद्री जैव विविधता के दृष्टिकोण से दुनिया का सबसे समृद्ध क्षेत्र है जिसमें ज्वारोन्मुख समुद्र तट, निकट तटीय पर्यावरण के जंगल, समुद्री घास, प्रवाल भित्तियाँ, नमक दलदल और मैंग्रोव के साथ इसकी द्वीप शामिल हैं। तो इसका राइट answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, मन्नार की खाड़ी बायोस्फीयर रिजर्व। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, नब्बे डिग्री पूर्वी देशांतर पर स्थित थिम्पू भूटान का स्थानीय समय निर्धारित कीजिए जब ग्रीनविच जीरो डिग्री से दोपहर बारह बजे का समय हो। तो इसका राइट answer हो जाएगा छः पी एम। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? अभ्रक कोडरमा में पाया जाता है, ये सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, ग्लोब पर एक डिग्री के अंतराल, एक डिग्री के अंतराल पर खींची गई अक्षांशीय रेखाएं कितनी है? 179, क्योंकि एक डिग्री के अंतराल पर खींची गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोसी मैदान की मध्य समुद्र तल से औसतन ऊंचाई है। तो इसका राइट answer हो जाएगा उपयुक्त में से कोई नहीं, क्योंकि पंचानवे से पंचानवे मीटर से सौ मीटर इसका राइट answer होगा, तो इसलिए इसमें से उपयुक्त में से कोई नहीं है। किस पठार पर कर्क रेखा तथा भारतीय मानक समय रेखा एक दूसरे को काटती है? तो इसका राइट answer हो जाएगा बघेलखंड। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तराखंड का कौन सा जिला तिब्बत सीमा से नहीं लगता है? तो इसका राइट answer हो जाएगा Almora. Next question, El Nino धारा कहाँ प्रवाहित होती है? तो अल नीनो धारा प्रवाहित होती है प्रशांत महासागर में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, कॉलेजियम प्रणाली के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो इसका राइट answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक और तीन। कौन सा कथन सही है के बारे में जानना है तो इसका राइट answer हो जाएगा कथन एक और तीन। कथन एक और तीन क्या कह रहा है? कथन एक और तीन क्या कह रहा है? सुप्रीम कोर्ट कॉलेजियम एक पाँच सदस्यीय निकाय है जिसकी अध्यक्षता भारत के मौजूदा मुख्य न्यायाधीश सी जे ई आई करते हैं और उस समय इसमें न्यायालय में कार्यरत चार अन्य वरिष्ठतम न्यायाधीश शामिल होते हैं। और ऑप्शन नंबर तीन कह रहा है, उच्चतम न्यायालय और उच्च न्यायालयों के न्यायाधीशों की नियुक्ति कॉलेजियम प्रणाली के माध्यम से की जाती है। ये दोनों सही है। और दो गलत कौन कौन से हैं? तो संसद ने विधि द्वारा कॉलेजियम प्रणाली आरंभ की, गलत है। अगला कॉलेजियम प्रणाली की शुरुआत वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे में न्यायाधीश पी एन भगवती के ऐतिहासिक फर्स्ट जज मामले में के उपलक्ष्य में की गई थी, ये गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान के बयालीसवें संशोधन के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। इसने प्रस्ताव में तीन शब्द जोड़े, समाजवाद, धर्मनिरपेक्ष और अखंडता। इसने संविधान में आठ मौलिक कर्तव्य जोड़े। इसने नए निदेशक सिद्धांत जोड़े, यानी कि अनुच्छेद उनतालीस ए, अनुच्छेद तैंतालीस ए और अनुच्छेद सैंतालीस ए। ऑप्शन नंबर चार कह रहा है कि इसके द्वारा राष्ट्रपति को चुनाव आयोग के परामर्श से राज्य विधानसभाओं प्रमंडलों के सदस्यों को अयोग्य घोषित करने का अधिकार प्रदान किया गया। तो इसका राइट answer कौन सा है और कौन सा गलत है इसके बारे में जाना है। तो उपयुक्त में से कौन सा कथन गलत है इसके बारे में answer देना है। तो ऑप्शन नंबर दो और तीन गलत है, चार और एक सही है। तो ऑप्शन नंबर दो और तीन क्या कह रहा है देख लेंगे। इसने संविधान में आठ मौलिक कर्तव्य जोड़े, ये गलत है। इसने नए निदेशक सिद्धांत जोड़े, यानी कि अनुच्छेद उनतालीस ए, अनुच्छेद तैंतालीस ए, अनुच्छेद सैंतालीस गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर एक सौ तीन, किसी समुदाय को अनुसूचित जनजाति के रूप में घोषित करने के लिए आवश्यक विशिष्टताएँ हैं। तो इसका राइट answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, दो, तीन, चार, चारों सही हो जाएगा। आदिम लक्षणों के संकेत, विशिष्ट संस्कृति, बड़े पैमाने पर सुझाव के साथ संपर्क में शर्म, पिछड़ापन एवं भौगोलिक अलगाव। उपयुक्त में से उपयुक्त सभी का, उपयुक्त सभी इसका राइट answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। भारतीय संविधान में मौलिक अधिकारों के विचार का संदर्भ किस देश से लिया गया है? तो इसका राइट answer हो जाएगा संयुक्त राज्य अमेरिका। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा अस्पृश्यता को समाप्त किया गया है? तो इसका राइट answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अनुच्छेद सत्रह से। नेक्स्ट क्वेश्चन पे, उच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या निर्धारित करने का अधिकार निम्नलिखित में से किसके पास है? तो राष्ट्रपति के पास है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। पांचवी अनुसूची पांचवी अनुसूची किस विशिष्ट समूहों के लोगों के शासन और हितों की सुरक्षा से संबंधित है? तो इसका राइट answer हो जाएगा अनुसूचित जाति या अनुसूचित जनजाति। तो इसका राइट answer हो जाएगा अनुसूचित जनजाति, ऑप्शन नंबर सी। भारतीय सर्वोच्च न्यायालय ने किस या किन मुकदमे, मुकदमों में सर्वप्रथम संविधान के मूल ढांचों का सिद्धांत दिया? तो इसका ऑफिशियल answer आया है केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य उन्नीस सौ तिहत्तर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। सूची एक को सूची दो से मिलान करना है। सूची एक को सूची दो से मिलान करना है तो इसका राइट answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए ही हो रहा है। एक का एक, बी का भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी 1925, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी मार्क्सवादी उन्नीस और भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी 1925 और बहुजन समाज पार्टी उन्नीस सौ चौरासी, ऑल इंडिया तृणमूल कांग्रेस उन्नीस सौ अंठानबे। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस या किन अनुच्छेद अनुच्छेदों के अंतर्गत अध्यक्ष सदन के किसी सदस्य को उसकी मातृभाषा में बोलने का इजाजत दे सकता है? अनुच्छेद 120 एक के तहत दे सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आरबीआई के विदेशी मुद्रा भंडार एफईआर में निम्नलिखित में से कौन से शामिल हैं? तो इसका राइट answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त में से सभी। विदेशी मुद्रा परिसंपत्तियां पीएफसीए, सोना, विशेष आहरण अधिकार एसडीआर, आरक्षित किस्त स्थिति। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्पत्ति के नियम के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो उत्पत्ति के नियम के बारे में निम्नलिखित कथनों में से उपयुक्त सभी का सही है answer. तो उपयुक्त सभी answer सही है, यानी कि उत्पत्ति के नियम किसी उत्पाद के राष्ट्रीय स्रोत को निर्धारित करने के लिए आवश्यक मापदंड है, सही है।
उत्पत्ति के नियम कस्टम एजेंसियों को यह जानने में मदद करते हैं कि किसी दिए गए उत्पाद पर कौन से नियम और कौन से शुल्क लागू होते हैं। ये भी सही है। इसका उपयोग व्यापक सांख्यिकी के प्रयोजन के लिए किया जाता है, ये भी सही है। उनका महत्व इस तथ्य को से प्रमाणित होता है कि कई मामलों में कर और प्रतिबंध आयातों के स्रोतों पर निर्भर करते हैं, ये भी सही है। तो इसका राइट answer हो जाएगा उपयुक्त में से सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर एक सौ तेरह, शिशु मृत्यु दर के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। और विचार क्या करना है इसके बारे में जानना है, कौन सा कथन सही है। तो कौन सा कथन सही है के बारे में जानेंगे। यह शिशु जन्म से लेकर ठीक एक वर्ष की आयु के बीच मृत्यु की संभावना है जो प्रति दस हजार जीवित जन्मों पर जन्मों पर व्यक्त की जाती है। गलत है। अगला है, वर्ष 1950 में शिशु मृत्यु दर एक सौ नवासी पॉइंट सिक्स थी, सही है। वर्ष 2019 में शिशु मृत्यु दर 30 थी, ये भी सही है। Registrar general of India R G I के sample registration system S I S R S के बुलेटिन के अनुसार उत्तर प्रदेश वर्ष 2019 में सबसे अधिक शिशु मृत्यु दर वाला राज्य था। गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। 114, एक अवधारणा के रूप में मानव पूंजी निर्मित या निर्माण की बेहतर व्याख्या एक प्रक्रिया के संदर्भ में की जाती है जो सक्षम बनाती है। तो नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर को चुनना है। तो इसका राइट answer हो जाएगा देश के लोग के ज्ञान, कौशल स्तरों और क्षमताओं में वृद्धि करने को। गलत कौन कौन सा है? तो किसी देश के व्यक्तियों द्वारा अधिक पूंजी संचय करने को, ज्ञान में वृद्धि करने को, कौशल स्तरों में वृद्धि करने को। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। दिवाला और शोधन क्षमता के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो इसका राइट answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार, केवल चार इसका राइट answer हो जाएगा। सही कथन को चुनना है। भारतीय दिवाला और शोधन अक्षमता बोर्ड आईबीबीआई दिवाला और शोधन अक्षमता कार्रवाई की देखरेख के लिए जिम्मेदार नियामक निकाय हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। औद्योगिक नीति संकल्प किस वर्ष अपनाया गया था? तो 1956 में अपनाया गया था। उत्पादन संबंध प्रोत्साहन, उत्पादन संबंध प्रोत्साहन पीएलआई योजना के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो इसका राइट answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो और तीन। दो और तीन के बारे में हम जान लेते हैं क्या होता है दो और तीन। तो इस योजना के आवेदकों की दो श्रेणियाँ हैं, वैश्विक कंपनी और घरेलू कंपनियाँ। यह योजना पात्र कंपनियों को छह वर्षों की अवधि के लिए भारत में निर्मित और लक्ष्य श्रेणी में शामिल वस्तुओं की शुद्ध वृद्धिशील बिक्री आधार वर्ष पर लगभग आठ प्रतिशत का औसत प्रोत्साहन प्रदान करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं हम लोग। स्वामित्व योजना के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो इसका राइट answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक और तीन। एक और तीन। एक कह रहा है कि यह खान मंत्रालय के दायरे में कार्यरत एक केंद्रीय क्षेत्रक योजना है और तीन कह रहा है कि सी ओ आर एस का मतलब क्रॉस ओरिजिन रिसोर्स शेयरिंग है। इसका गलत ऑप्शन है तो इसमें गलत चुनना था तो इसमें गलत एक और तीन हो जाएगा। सही क्या है तो ये जानेंगे कि सही क्या है। सही हमारा है ऑप्शन नंबर एक, यह खान। ऑप्शन नंबर दो, यह योजना C O R S network की तरह जियो पोजिशनिंग इंफ्रास्ट्रक्चर को पाँच सेंटीमीटर तक की सटीकता प्रदान करने योग्य मानक बनाने का प्रयास करती है। और ऑप्शन नंबर चार, यह योजना ड्रोन तकनीक का उपयोग कर भूमि के छोटे छोटे खंडों का नक्शा तैयार करके ग्रामीण बस्तियों आबादियों के क्षेत्र में संपत्ति का स्पष्ट स्वामित्व स्थापित करने के लिए एक सुधारक प्रदान करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं हम लोग। किसी वित्तीय आपातकाल की स्थिति में अनुच्छेद 360 को लागू करने का के परिणाम निम्नलिखित में से कौन सा से हैं, इसके बारे में जानेंगे तो इसका राइट answer हो जाएगा एक, तीन और चार। एक, तीन और चार। एक, तीन और चार। राष्ट्रपति राज्यों को राज्य मामलों के संबंध में सेवारत सभी या किसी वर्ग के कर्मचारियों के वेतन और भत्ते कम करने का आदेश दे सकते हैं। अगला है, राष्ट्रपति उच्चतम न्यायालय और उच्च न्यायालयों के जजों के साथ संघ मामलों के संबंध में सेवारत सभी या किसी वर्ग के कर्मचारियों के वेतन और भत्ते कम करने का आदेश दे सकते हैं। राज्य विधानमंडल द्वारा पारित होने के बाद धन विधेयक और अन्य वित्तीय विधेयक राष्ट्रपति के विचारार्थ आरक्षित रखी जाएगी। तो इसका राइट answer एक, तीन और चार हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन पे निम्नलिखित में से कौन से निम्नलिखित में से कौन से कारक संभावित रूप से भारतीय अर्थव्यवस्था में मुद्रास्फीति मंदी की योगदान कर सकते हैं? तो इसका राइट answer हो जाएगा दो और तीन, औद्योगिक उत्पादन में गिरावट और आर्थिक विकास में सुस्ती और कुल मांग और उपभोक्ता खर्च में कमी। सही उत्तर को जाना था, इसका राइट answer हो जाएगा दो और तीन नहीं, सॉरी, सरकारी खर्च में वृद्धि के कारण उच्च मुद्रास्फीति में दबाव, ये भी सही है, ये भी सही, ये भी सही। घरेलू मुद्रा की वृद्धि के कारण निर्यात प्रतिस्पर्धात्मक की कमी, ये भी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। आर्थिक सर्वेक्षण 2023 के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा कथन भारत में प्रत्यक्ष विदे, विदे, प्रत्यक्ष विदेशी निवेश के प्रवृत्ति का वर्णन करता है? तो इसका राइट answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार, केवल कमजोर वैश्विक आर्थिक स्थिति के कारण इसमें कमी आई है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। बिहार के गया जिले की वर्तमान जनसंख्या कितनी है? तो इसमें से कोई भी क्वेश्चन का जो answer है सही नहीं है, इसको आयोग ने डिलीट कर दिया, इस क्वेश्चन को बाहर कर दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। केंद्र सरकार के गैर योजना व्यय के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो इसका राइट answer हो जाएगा व्यय ब्याज भुगतान पर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वैश्वीकरण और भारत पर इसके प्रभाव के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा सत्य नहीं है? तो सत्य नहीं है, निर्यात में वृद्धि आयात में वृद्धि से अधिक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। संघ सरकार के वित्तीय नवीनतम विकास के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो इसका राइट answer हो जाएगा केवल एक। महामारी वित्तीय वर्ष 21 के दौरान संघ राज सरकार का राजकोषीय घाटा सकल घरेलू उत्पाद के 9.2 प्रतिशत तक पहुंच गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की विफलता को निम्नलिखित में से कौन सा कारण था के बारे में जानेंगे। अंग्रेज की सैन्य श्रेष्ठता, विद्रोहियों के पास कोई एकीकृत कार्यक्रम एवं विचारधारा नहीं, समाज के सभी वर्गों के समर्थन का अभाव। तो इसका राइट answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, उपयुक्त में से सभी, उपयुक्त में से सभी कारण था। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। बिहार का वह रसोइया जिसने उन्नीस सौ सत्रह में महात्मा गांधी की हत्या का प्रयास को विफल कर उनके भोजन में मिले जहर की उनकी जान बचाई थी, तो बट्टक मियाँ थे। अगला क्वेश्चन है, उन्नीस सौ सैंतीस अड़तीस के दौरान बिहार में बकास्त आंदोलन किसके द्वारा आयोजित किया गया था? तो इसका राइट answer हो जाएगा स्वामी सहजानंद सरस्वती। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय भारत के स्वतंत्रता संग्राम के दौरान निम्नलिखित घटनाओं पर विचार कीजिए। इसका राइट answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, दो चार एक तीन। दो सूरत विभाजन 1907 में हुआ था, चार मिंटो मार्लो सुधार उन्नीस सौ नौ नौ में हुआ था, होम रूल आंदोलन 1916 में हुआ था, खेड़ा सत्याग्रह 1918 में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन पे था, लॉर्ड लिटन निम्नलिखित में से किसके किससे संबंधित नहीं है? तो इसका answer हो जाएगा इल्बर्ट बिल। और सबसे है यानी कि स्ट्रेची कमीशन से है, शस्त्र अधिनियम से, वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट से है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, बक्सर की लड़ाई के बाद किस संधि पर हस्ताक्षर किए गए? तो इसका राइट answer हो जाएगा इलाहाबाद संधि पर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, ईस्ट इंडिया कंपनी के किस वर्ष पटना में अपना कारखाना स्थापित किया था? तो सोलह सौ बत्तीस में किया था। निम्नलिखित में से किस आंदोलन में महात्मा गांधी ने भूख हड़ताल को हथियार के रूप में सर्वप्रथम प्रयोग किया था? राइट answer हो जाएगा अहमदाबाद हड़ताल को। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, सन 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन में बिहार के नेताओं का महत्वपूर्ण योगदान रहा। बिहार के कौन से नेता बिहार केसरी के नाम से जाने जाते थे और उन्हें भारत छोड़ो आंदोलन में सक्रिय रूप में भाग लिया था? श्री कृष्ण सिंह। चंपारण आंदोलन के जन आंदोलन की प्रक्रिया में ब्रिटिश सरकार ने इस मुद्दे के समाधान के लिए कौन सा कदम उठाया था? तो चंपारण कृषि समिति की स्थापना की थी, option number C. Next question पे चलते हैं, सूची एक को सूची दो से मिलान करना है, तो इसका राइट answer हो जाएगा भारत सेवक समाज। भारत सेवक समाज गोपाल कृष्ण गोखले, तत्वबोधिनी सभा देवेंद्रनाथ टैगोर, आत्मीय सभा राम मोहन राय। इसका राइट answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अंबाबाई एक स्वतंत्र सेनानी भारत के किस राज्य की थी? तो कर्नाटक की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, इनमें से कौन कैबिनेट मिशन के सदस्य नहीं थे? तो कैबिनेट मिशन के सदस्य जे एंड्रूज नहीं थे, P Lawrence, A V Alexander थे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, सुरक्षा वाल्व सिद्धांत के आधार पर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना ब्रिटिश सरकार को खतरों से बचाने के लिए की गई थी। उपयुक्त कथन पर विचार किस नेता के थे? लाला लाजपत राय के थे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे, निम्नलिखित में से भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में पहली बार मौलिक अधिकारों से संबंधित प्रस्ताव पारित किए गए थे? कराची अधिवेशन 1931 में पार किए गए थे। अगला क्वेश्चन है, रीजनिंग से सवाल है, इसका राइट answer हो जाएगा, आप लोग देख सकते हैं option number C. Next question है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख सकते हैं, क्यू पूर्व की ओर यात्रा करता है, एम उत्तर की ओर यात्रा करता है, एस और टी विपरीत दिशाओं में यात्रा करते हैं, टी क्यू के दाईं ओर यात्रा करता है। निम्नलिखित में से कौन सा निश्चित रूप से सत्य है? तो इसका राइट answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, एम और एस एक ही दिशा में यात्रा करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन है नेक्स्ट, एक व्यक्ति रमेश जिसके पास 100 वर्ग गज भूमि का एक प्लॉट है, वह अपने पड़ोसी सुरेश जिसके पास भी दस वर्ग सौ वर्ग गज भूमि है से 10% अधिक प्राप्त करके अपनी भूमि का प्लॉट बढ़ाता है। दो साल बाद वह कुल प्लॉट का 10% पड़ोसी को वापस बेच देता है। निम्नलिखित में से कौन सा सही है? तो सुरेश की भूमि रमेश से अधिक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित विकल्पों में से बेजोड़ युग्म खोजना है। राइट answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। निम्नलिखित संख्या श्रृंखला में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर क्या आना चाहिए? तो इसका राइट answer हो जाएगा 182। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिए गए विकल्पों में से लुप्त संख्या को चुनना है। इसका राइट answer हो जाएगा 77। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिए गए कथन और निष्कर्ष को ध्यानपूर्वक पढ़िए। निम्नलिखित में से कौन सा निष्कर्ष या तार्किक रूप से कथन के अनुसार विचार कीजिए। तो इसका राइट answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, न एक ही और न ही दो कथन अनुसरण करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं हम लोग। एक कूट भाषा में यदि जी आर ई ए टी को seven one eight two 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 six two zero और एम ओ एन को one three one two one four one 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 लिखा जाता है, तो उसी भाषा में V I G O R O U S को क्या लिखा जाएगा? तो इसका राइट answer हो जाएगा option number A. Next question, निम्नलिखित समूहों में बेजोड़ को खोजिए। इसका राइट answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अब लास्ट क्वेश्चन है, एक कंपनी की चार शाखाएँ एम एन ओ और पी पर स्थित है। एम एन के उत्तर में चार किलोमीटर की दूरी पर, पी ओ के दक्षिण में दो किलोमीटर की दूरी पर है, एन ओ से एक किलोमीटर दक्षिण पूर्व में है। एम और पी के बीच दूरी कितनी होगी? तो इसका राइट answer हो जाएगा पाँच दशमलव तीन चार। और इसी के साथ ये पेपर ख़त्म होता है। Thank you.